Hello everyone, here I am Roshan. Welcome back my YouTube channel. Today we will talk about present continuous tense. It is my topic. बेटा हम लोग सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि प्रेजेंट Continuous Tense किसे कहते हैं। बिल्कुल सिंपल वे में आप लोग को मैं बता रही हूँ। देखो प्रेजेंट Continuous Tense उसे कहेंगे जिस वाक्य के अंत में रहा है, रही है, रहा हूँ, रहे हैं आता है, उसे हम क्या कहेंगे? प्रेजेंट Continuous Tense कहेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप लोग एग्जाम्पल देख रहे हो, राम घूम रहा है तो लास्ट में क्या आया? रहा है। सीता नाच रही है, लास्ट में क्या आया? रही है। लोग घूम रहे हैं, लास्ट में क्या आया? रहे हैं। मैं घूम रहा हूँ, लास्ट में क्या आया? रहा हूँ। तो ये सारा जो भी होता है ना, ये सारे हमारे प्रेजेंट Continuous Tense में आते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस, इट मीन्स सकारात्मक वाक्य। यहाँ पे आपका एक फॉर्मूला है, इसे आप लोग ध्यान में रखोगे। सबसे पहले हम कभी भी सेंटेंस बनाते हैं ना, तो हमें रूल्स को फॉलो करना चाहिए। अगर आपको रूल्स पता है तो आप अच्छी तरह से ट्रांसलेट कर लोगे। तो प्रेजेंट Continuous Tense बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या रखते हैं? सब्जेक्ट। उसके बाद आपका हेल्पिंग वर्ब होता है, जिसे हम ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। तो ये हेल्पिंग वर्ब होगा जैसे इज, एम और आर प्लस वर्ब, इसमें जो भी हमारे एक्शन वर्ड होता है ना, वो चीज आते हैं, प्लस फर्स्ट फॉर्म, यानी कि वर्ब का जो भी आप वर्ब लिखोगे ना, उसका फर्स्ट फॉर्म हम लोग लिखते हैं, और प्लस आई एन जी, और जो भी हम फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे ना, उसमें हम लोग आई एन जी का ऐड करेंगे, और प्लस ऑब्जेक्ट होता है, यानी other word. Third person singular के साथ इज. जैसे कि आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो ना कि जैसे कि हम इज का यूज कहाँ करेंगे, आर का यूज कहाँ करेंगे, एम का यूज कहाँ करेंगे। तो इज का यूज हम वहाँ करते हैं जो भी हमारा थर्ड पर्सन होता है ना, थर्ड पर्सन के साथ हम हमेशा इज का यूज करते हैं। फर्स्ट पर्सन जो होता है उसके साथ हम क्या यूज करेंगे, जैसे फर्स्ट पर्सन में हमारा आई आता है तो आई के साथ हम हमेशा एम का यूज करेंगे। सेकेंड पर्सन होता है यू, यू के साथ भी आप आर का यूज करोगे, और जहाँ पे भी हमारा प्लुरल होते हैं तो वहाँ पे हम क्या चीज़ का यूज करेंगे, आर का यूज करेंगे। जो भी हमारे प्लुरल सब्जेक्ट होंगे उसके साथ हम आर का यूज करेंगे। यहाँ पे देखो, राम घर जा रहा है, इसमें हमारा सब्जेक्ट क्या है, कौन जा रहा है, राम जा रहा है, तो राम हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। सबसे पहले हम सब्जेक्ट को लिखेंगे। जब हम सब्जेक्ट को लिखेंगे तो एक चीज़ हम ध्यान रखेंगे कि सब्जेक्ट को हम ये पता करेंगे कि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लुरल है। अगर हमारा सिंगुलर होगा तो इज का यूज करेंगे, अगर हमारा प्लुरल होगा तो वहाँ पे हम आर का यूज करेंगे। तो राम हमारा क्या है, सिंगुलर है ना, इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, इज लगाया।
अब ये पता करेंगे क्योंकि इसका रूल्स ये था कि सब्जेक्ट, उसके बाद हमारा हेल्पिंग वर्ब होगा, उसके बाद हमारा वर्ब होगा। इसमें वर्ब हमारा क्या है? जाना। तो जाना का इंग्लिश क्या होता है? गो। प्लस हम इसमें आईएनजी लगाएंगे। क्यों आईएनजी लगाएंगे? क्योंकि ये हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस है। तो गो में हम आईएनजी जब लगाएंगे तो क्या बनेगा? गोइंग। और वो कहाँ जा रहा है? तो घर जा रहा है। तो घर का क्या हो गया? होम। तो हमारा अब यहाँ पे सेंटेंस बन गया राम इज गोइंग होम या Ram is going to home हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका मैं खेल रहा हूँ। इसमें सब्जेक्ट क्या हो गया? मैं। मैं का इंग्लिश क्या होता है? आई। और आई के साथ हम हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करते हैं? एम। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा? एम। अब यहाँ पर हमारा वर्ब क्या है? यानी खेलना। तो खेलना का इंग्लिश क्या होता है? प्ले। और लास्ट में हमने क्या ऐड, जैसे कि हम लोग को क्या ऐड करना है? आईएनजी ना। तो प्ले में आईएनजी ऐड करोगे तो हमारा क्या बन जाएगा? प्लेइंग। तो इसका हमारा सेंटेंस क्या हो गया? I am playing, यानी मैं खेल रहा हूँ। नेक्स्ट है कि हम हंस रहे हैं। इसमें हमारा सिंगुलर क्या हो गया? हम। हम का इंग्लिश क्या होता है? वी। जैसे कि हम बोलो या हम लोग बोलो तो उसका क्या होता है? वी। और वी हमारा क्या है? प्लुरल है। तो प्लुरल के साथ हम क्या लगाएंगे? आर। और हंसना के क्या होता है? लॉफ। और आईएनजी ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा? लॉफिंग, यानी कि हम हंस रहे हैं। तो we are laughing. Negative sentence. अब यहाँ पे याद रखोगे कि निगेटिव सेंटेंस को हम हिंदी में क्या कहते हैं? नकारात्मक वाक्य, जिसमें हमारा निगेटिव चीजें आती है, जिसको नकारा जाता है। तो इसका रूल्स क्या है आपका? इसमें हम लोग, ये हमारा रूल्स है, इसमें हम लगाएंगे सब्जेक्ट is R M, यानी कि जो भी हमारा हेल्पिंग वर्ब होता है, हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बाद हम क्या लगाएंगे? नॉट का यूज करेंगे, वर्ब में आईएनजी ऐड होगा और हमारा ऑब्जेक्ट होगा। So let's start. Ram घर नहीं जा रहा है, इसमें हमारा सब्जेक्ट क्या हो गया? राम। राम लिख दिए। राम हमारा क्या है? सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ हमने क्या लगाया? इज। जाना की इंग्लिश क्या होता है? जाना की इंग्लिश क्या होता है? गोइंग। अब यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर थोड़ा सा देखना, राम घर नहीं जा रहा है। देखो यहाँ पे दिया है कि राम घर जा रहा है, तो Ram is going home, Ram घर नहीं जा रहा है। तो हमने बताया ना कि सब्जेक्ट के बाद तुरंत आप क्या यूज करोगे? नॉट, सॉरी, सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे, उसके बाद हम नॉट का यूज करेंगे। तो राम इज नॉट, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? Not. Ram is not going home. Next है आपका कि मैं खेल नहीं रहा हूँ, तो इसमें सब्जेक्ट क्या हो गया? मैं। मैं के इंग्लिश क्या हो गया? आई। आई के साथ हम क्या यूज करेंगे? एम। और हमारा हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या ऐड करना है हमें? नॉट का यूज करना है। तो यहाँ पे आपका आ गया नॉट। और यहाँ पर क्या नहीं कर रहा है? खेल नहीं रहा है ना, तो खेलना हमारा क्या है? एक्शन हो रहा है, कार्य हो रहा है।
और इसमें हमको क्या ऐड करना है? आईएनजी ऐड करना है। यानी कि प्ले में आईएनजी ऐड जब करोगे तो हमारा क्या बन जाएगा? प्लेइंग। तो मैं खेल नहीं रहा हूँ, यानी कि I am not playing. अगर यही चीज रहता कि मैं खेल रहा हूँ तो I am playing हो जाता। नेक्स्ट है आपका, हम हंस नहीं रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमारा निगेटिव चीज बता रहा, हम, हम क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया, और ये क्या है? हमारा प्लुरल है, तो वी हम लिख दिए। और ये जब प्लुरल है तो हम इसके साथ हेल्पिंग वर्ब का क्या यूज करेंगे? आर का यूज करेंगे। और जस्ट इसके बाद हमें क्या चीज़ का यूज करना है? नॉट का यूज करना है, तो नॉट हो गया। और हंसना का लॉफ और प्लस उसमें I N G add करोगे तो वो क्या बन जाएगा? लॉफिंग हो जाएगा। तो we are not laughing. Interrogative sentence, interrogative sentence को हम लोग क्या कहते हैं? प्रश्नवाचक वाक्य, जो आपका डब्ल्यू एच से स्टार्ट होता है। अब इसमें आप याद रखोगे ना कि डब्ल्यू एच से भी स्टार्ट होगा, और हमारे कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं जो हम लोग हेल्पिंग वर्ब को पहले लिख करके उसका यूज करते हैं। तो जो इंटरोगेटिव होता है ना, या तो हमारा हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होगा या हमारा डब्ल्यू एच से स्टार्ट होता है। चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं इसका रूल्स क्या है। जैसे कि इसमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन लगाते हैं, उसके बाद हमारा हेल्पिंग वर्ब होगा प्लस सब्जेक्ट होगा, नॉट होगा, वर्ब में I N G होगा और प्लस ऑब्जेक्ट होगा। क्या आप खेल रहे हो? अब यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन मार्क लगाना, यानी कि ये चीज क्या है हमारा इंटरोगेटिव है। और यहाँ पर क्या से क्वेश्चन कर रहा है, क्या आप खेल रहे हो? तो कभी भी स्टार्टिंग में अगर क्या से स्टार्ट होता है ना, तो सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट पर ध्यान देते हैं कि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लुरल है। अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हम तुरंत इच का यूज करेंगे क्योंकि कॉन्टिन्यूअस है। अगर हमारा सब्जेक्ट प्लुरल होगा तो तुरंत हम आर का यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखो हमारा सब्जेक्ट क्या है, आप। तो आपको इंग्लिश हम लोग क्या कहते हैं, यू। और यू के साथ हम वर्ब कौन सा यूज करेंगे, यानी हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज करेंगे, आर। तो सबसे पहले हम आर को लिखेंगे, आर, उसके बाद सब्जेक्ट हमारा आ जाएगा यू, और उसके बाद खेलने का क्या हो जाएगा, प्लेइंग, ठीक है, क्योंकि खेल रहे हैं तो उसका क्या हो गया, प्लेइंग। तो इसका इंग्लिश आपका क्या होगा, आर you playing, क्या आप खेल रहे हो। नेक्स्ट है आपका, आप क्या खेल रहे हो, ऐसे हम लोग क्वेश्चन करते हैं ना। तो जब हमारा क्या बीच में अगर आता है ये क्या, तो उसका हमारा इंग्लिश होगा व्हाट. अगर हमारा सबसे पहले क्या आएगा तो हमारा हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले होगा, जैसे आपने यहाँ पर आर का यूज किया है तो ये क्या बीच में आया तो उसका इंग्लिश क्या हो गया, व्हाट. और उसके बाद सब्जेक्ट पर आप ध्यान दोगे, सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है या प्लुरल है, तो सब्जेक्ट हमारा क्या है, प्लुरल है ना, इसके साथ हम क्या लगाएंगे वर्ब, are. तो क्या होगा, what are. अब उसके बाद आप लिख दो, आपका इंग्लिश क्या होगा, यू. आप खेल रहे हो का क्या हो गया, प्लेइंग। तो इसका क्या हो गया, what are you playing. यानी इंटरोगेटिव में हम सबसे पहले क्या से स्टार्ट होगा, तो हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले लिखेंगे, उसके बाद हमारा सब्जेक्ट होगा, और उसके बाद हमारा जो भी वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, ये करेंगे। अगर क्या, कब, कब, क्यों, कैसे, अगर ये बीच में अगर आता है तो सबसे पहले उसका इंग्लिश लिखेंगे, उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, उसके बाद हमारा सब्जेक्ट होगा, प्लस हमारे वर्ब वर्ब में आईएनजी होगा, प्लस हमारे ऑब्जेक्ट होंगे। वो कौन सा खेल खेल रही है, जैसे कि यहाँ पे वह है, ठीक है ना, वह, वो कौन सा खेल खेल रही है, यानी कि अब यहाँ पे देखो ही ही मीन्स भी वह होता है, सी मीन्स भी वह होता है, लेकिन आप ये कैसे पता करोगे, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या बोल रहा है, खेल रही है, यानी कि कोई लड़की है, खेल रहा है नहीं बोला है, खेल रही है। तो सबसे पहले यहाँ पर कौन सा, तो कौन सा इंग्लिश का आपका कौन सा, इसका इंग्लिश आपका क्या होगा, विच, ठीक है, विच। खेल, खेल का इंग्लिश क्या होता है, गेम, यानी कि हम क्या चीज लिखेंगे, विच गेम. उसके बाद वह जो है वो हमारा सिंगुलर है, तो हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगा, इज. तो विच गेम, उसके बाद वह का इंग्लिश क्या होता है, सी। और खेलने का मतलब खेल रही है यानी प्लेइंग, यानी कि आपका ये सेंटेंस कंप्लीट हो गया, which game is she playing, यानी कि वह कौन सा खेल खेल रही है। मम्मी उसे क्यों डांट रही हैं, अक्सर आप लोग पूछते हो ना, तो क्यों, क्यों का इंग्लिश क्या हो गया, वाई। अब मम्मी क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ हम क्या हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, इज. उसके बाद मम्मी हमारा सब्जेक्ट है, तो मम्मी के इंग्लिश क्या हो जाएगा, मम हो जाएगा, मदर कर सकते हो। डांटना के क्या होता है, स्कॉल्ड होए, तो इसका आप यहाँ पे क्या आ रहा है, डांट रही है, यानी कि स्कॉल्डिंग। और हिम यानी कि उसे, यानी किसी लड़के को या तुम्हारे भाई को, किसी को भी वो डांट मतलब डांट रही है तो उसको आप बोल रहे हो। नेक्स्ट, तुम क्यों सोच रहे हो, अक्सर आप लोग ये भी यूज करते हो ना, सॉरी, तुम क्या सोच रहे हो, तो क्या बीच में आया, तो क्या का हमारा इंग्लिश क्या हो गया, व्हाट. उसके बाद हमारा ये सब्जेक्ट प्लुरल है, तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर आर हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब, क्योंकि ये सेकेंड पर्सन के साथ भी हम आर का यूज करते हैं, तो यू हमारा सेकेंड पर्सन में भी है। और उसके बाद सब्जेक्ट हमारा क्या है, यू. आप सोच रहे हो यानी कि थिंकिंग, यानी कि इसका पूरा सेंटेंस क्या हो गया, what are you thinking. I hope you guys understand present continuous tense. If you like my video, please don't forget to like, subscribe and share. Bye bye and take care.